Hey everyone, welcome to my channel. आज मैं तीज स्पेशल मावा की गुजिया की रेसिपी शेयर करूंगी। और ये मावा की गुजिया ना बिहार में तीज को ही स्पेशली पूजा के लिए बनाई जाती है। इससे ही तीज की पूजा होती है। इसे हमारे यहाँ पिड़किया भी कहते हैं। और ये बहुत ही खास्ता और बहुत ही ज़्यादा करारी बनती है। तो चलिए इसे बनाने की रेसिपी देखते हैं। और इसकी मेज़रमेंट ना एकदम सही तरीके से जिस भी मतलब चीज़ से सेट करके रखिएगा उस तरह से बनाइएगा ना, तो आपकी भी ये गुजिया बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ सबसे पहले मैं एक नारियल के गोले को आधा से कम लिया है मैंने और इसे मैं घिस लूँगी। तो यहाँ मैंने सूखे नारियल के गोले को घिस लिया है और अब इसे हम साइड रख देंगे और गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे। और इसमें मैं दो चम्मच घी डाल रही हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे सूजी को भून लेंगे, क्योंकि जो इसकी स्टफिंग बनती है ना वो सूजी और मावे से ही बनती है। तो यहाँ मैंने एक कटोरी सेट किया है, तो इस कटोरी से मैं डेढ़ कटोरी सूजी लूँगी। तो आप मेज़रमेंट ना जिस भी चीज़ से सेट कर लीजिएगा, क्योंकि इसी चीज़ से हमें बाद में आगे भी नाप के सारी चीज़ें लेनी होंगी। तो यहाँ डेढ़ कटोरी मैंने सूजी ली है और अब इसे मैं एकदम ब्राउन होने तक भून लूँगी। मतलब सूजी ना हल्की सी गोल्डन हो जानी चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से गोल्डन नहीं हुई है, हल्की सी बस इसका कलर चेंज हुआ है। और अब इसमें हम वो कद्दूकस किए हुए नारियल डाल देंगे और अब इसे हम बस थोड़ा सा चलाकर और गैस ऑफ करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि जब हमारी सूजी भून जाए तभी हम नारियल को इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि हमें नारियल को भूनना नहीं है, वो गरम सूजी के साथ ही हल्की सी भून जाती है। और मैंने यहाँ गैस बंद कर दिया है और अब इसे मैं इसी कढ़ाई में फैलाकर छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगी तभी इसमें हम सारी चीज़ें ऐड करेंगे। और अब हम तब तक गुजिया बनाने के लिए आटा लगा लेते हैं। तो मैं यहाँ पे उसी कटोरी से यहाँ पे मेज़रमेंट ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे दो कटोरी मैदा ले रही हूँ। ये गुजिया मैदा से ही बनती है स्पेशली। आप चाहें तो आधी मैदा और आधी आटा मिक्स करके बना सकते हैं। और अब मैं इसमें मोयन के लिए घी यूज़ कर रही हूँ। घी से ना एकदम ज़्यादा करारी बनती है, तो इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके घी डाल रही हूँ और इसे मिक्स करके देखते जा रही हूँ कि मोयन के लिए अगर मुझे और ज़रूरत लगेगी तो मैं डालूँगी। तो यहाँ थोड़ा सा घी मैं और ऐड करूँगी और इसे अच्छे से हम मैदे में मसल मसल कर मिक्स करेंगे। तो हम इसे दोनों हाथों से एकदम रगड़ते हुए मैश करेंगे, जिससे कि मोयन ना आटे में एकदम अच्छी तरह से मिल जाए। और इसे हम बाइंड करके देखेंगे तो ये आराम से बाइंड हो रही है। तो अब इसे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूँथ लेंगे। तो मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है और इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लूँगी। और इसका आटा हमें रोटी या पराठे की तरह नहीं लगाना है, इसका आटा हल्का सख्त ही लगता है, तभी गुजिया एकदम खास्ता और करारी बनती है। तो इसलिए पानी ना एकदम थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें। और एक देख सकते हैं यहाँ एकदम सख्त आटा मैंने लगा लिया है, आटा एकदम हल्का सा सख्त ही है। मैं इसमें अब पानी नहीं ऐड करूँगी, अब इसे कवर करके छोड़ दूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं एक गिलास में मेरी थोड़े से पानी बच ही गई है, मतलब एक गिलास पूरा भी इसे गूँथने में नहीं लगा है। अब इसे हम साइड रख देते हैं और अपनी स्टफिंग को देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने बड़ी सी परात ले ली है और इसमें अब हम सूजी को ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि हम अब सारी चीज़ें इसी में मेजरमेंट के साथ मिक्स करेंगे। तो सूजी एकदम ठंडी हो गई है, मैंने इसे परात में ट्रांसफ़र कर दिया है और अब इसमें हम मावा ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने 100 ग्राम मावा लिया है। मावा आप घर पे भी बना सकते हैं या मार्केट से भी ले सकते हैं, ये मैंने घर पे ही बनाया है। और अब इसे मैं सूजी में डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसी के साथ हम इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। तो मैं एक कटोरी इसमें चीनी ले रही हूँ। वैसे डेढ़ कटोरी अगर आपने सूजी ली है तो डेढ़ कटोरी ही इसमें चीनी पड़ता है, पर मेरे घर में मीठा थोड़ा कम पसंद करते हैं इसलिए मैं एक कटोरी ही ले रही हूँ, लेकिन आप डेढ़ कटोरी ही लीजिएगा तभी परफेक्ट मिठास आती है इसमें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के लिए हम दोनों हाथों का इस्तेमाल करेंगे। दोनों हाथों की तलहथियों पर जैसे हमने आटे को मिक्स किया था वैसे ही इसे भी रगड़ते हुए हम अच्छे से मावा को सूजी में मिक्स कर लेंगे। और जब हमारी मावा और सूजी अच्छे से मिक्स हो जाएगी ना, तो चीनी भी थोड़ी-थोड़ी सी पसीजने लगती है, जिससे कि ये बाइंड होने लगेगी। अब हम अपने मैदे को देख लेते हैं, ये अच्छे से सेट हो गई है। तो अब इसके छोटे-छोटे से लोइया तोड़कर पेड़ा बना लेंगे, क्योंकि पहली बार में हम थोड़े-थोड़े करके ही इसे बनाएंगे। तो पहले सबसे पहले हम पेड़ा बनाकर रख लेते हैं ताकि हमें बेलने में आसानी हो। तो यहाँ मैंने 4 से 5 पेड़े बना लिए हैं। अब इसे मैं बेल लूँगी। तो आप इसे चाहें ना तो मतलब बहुत बड़ा रोटी जैसा भी बेल के इसे किसी भी कटोरी या प्लेट से कट कर सकते हैं, लेकिन मैं एकदम छोटे-छोटे पेड़े बनाकर डायरेक्ट बेलूँगी ही। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा घी चकले पर लगा रही हूँ, क्योंकि मैं घी से इसे बेल रही हूँ। आप जैसे भी बेलने में कंफर्टेबल हो उस तरह से बेल लीजिएगा। थोड़ा सा सूखा मैदा लगाकर भी आप बेल सकते हैं इसे।
तो मैं इसे घी से ही बेल रही हूँ। और अब जैसे ही छोटी सी पूड़ियाँ बेल जाए तो मैं इसे क्या करूँगी कि इसके जो सांचे आते हैं ना मार्केट में, इस तरह के सांचे मिलते हैं गुजिया बनाने के, तो उस सांचे पे इस पूड़ी को रख देंगे और इसमें हम स्टफिंग भर लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं मैं एक चम्मच डाल रही हूँ और थोड़े से और आधे चम्मच, मतलब डेढ़ चम्मच के करीब मैंने स्टफिंग डाली है। ज़्यादा स्टफिंग डालेंगे ना तो गुजिया हमारी फट जाएगी, इसलिए स्टफिंग में ये ध्यान देना होता है कि ये अच्छे से बंद हो जाए। तो यहाँ देख सकते हैं ये अच्छी तरह से बंद हो गई। अब एक्स्ट्रा आटा हम निकाल देंगे साइड वाले सारे। तो यहीं मतलब इसकी स्टफिंग ना ही ज़्यादा कम होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा, नहीं तो गुजिया क्या होती है ना कि बंद नहीं होती है, एकदम फट के बाहर आ जाएगी, चाहे तेल में भी जाके फट जाएगी। तो स्टफिंग का मेजरमेंट आप चम्मच से एक दो में डाल के आप देख लीजिएगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि हमें कितना स्टफिंग डालना है। और इस तरह से अगर आपके पास ये मोल्ड या सांचा ना हो ना तो हाथ से भी इसे बना सकते हैं। हमारी मम्मी तो इसे हाथ से ही बनाती थी, पर इसमें ना ज़्यादा टाइम लग जाता है और आप अकेले हो ना तो जल्दी जल्दी नहीं हो पाता है, इसलिए मैं इसे हमेशा सांचे से ही बनाती हूँ। लेकिन मैं इसे एक हाथ से भी आपको बनाकर दिखा रही हूँ कि पूड़ी बेलकर इसे दोनों साइड से सटा देना होता है और उसके बाद किनारे से हमें इसे अंगूठे की सहायता से मोड़ते चले जाना है। तो ये हाथों से भी बन जाती है, बस इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है और ये सांचा से बनाने में थोड़ा जल्दी हो जाता है। तो अगर आप दो तीन हैं तो इस तरह से भी बना सकते हैं और आप अकेले हैं तो सांचा ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ देख सकते हैं मैं इसे साइड से मोड़ते हुए एकदम परफेक्ट तो मेरा नहीं बन पाता है, लेकिन मतलब इसी तरह से इसे हाथों से भी बना लिया जाता है। तो आप देख सकते हैं मैं तो सांचा से ही इसे बनाऊंगी। तो मैंने दूसरी पूड़ी भी बेल ली है और अब इसे सांचे पे रख कर मैं इसमें भी उसी तरह से स्टफिंग भर लूँगी। तो इसी तरह करके मैं छः से सात पहले गुजिया बना लूँगी और उसके बाद उसे फ्राई कर लूँगी। फिर दूसरे बार भी हम बनाएंगे, क्योंकि एक साथ हमें सारे बना के नहीं रखने होते हैं, नहीं तो क्या होगी कि चीनी हमारी मेल्ट हो जाएगी अंदर ही अंदर और तेल में जाके फट जाएगी। तो आप सारे एक साथ ना बना के रखें, बल्कि बनाते जाएं और उसे तलते जाएं। तो इस तरह से मैं कम से कम आठ से दस बना लूँगी और इसे फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने थोड़े बहुत बना लिए हैं और अब इसे फ्राई कर लूँगी, फिर थोड़े बहुत और बनाऊँगी। तो यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें ऑयल गर्म होने के लिए मैंने डाल दिया था। हमारी तेल ना गर्म हो चुकी है। इसे चेक करने के लिए पहले छोटी सी लोई आप डाल के देख लें, अगर ये अपने आप ऊपर आ गई तो इसका मतलब तेल अच्छा गर्म है।
अब इसमें हम जितनी गुजिया आ सकते हैं उतनी गुजिया डाल लेंगे और डाल के इसे फ्राई होने देंगे। और हाँ, इसे फ्राई है ना हमेशा मीडियम फ्लेम पे ही कीजिएगा और गुजिया डालते समय ना गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिएगा, क्योंकि ये गुजिया ना एकदम हल्की आंचों पर ही सिकती है। तो अब इसे मैं हल्का सा हिला डुला रही हूँ और इसे छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए। एक मिनट के बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो एक मिनट जैसे ही एक साइड से मतलब हल्का सा फ्राई हो जाए तो हम दूसरे साइड से उलट देंगे। तो यहाँ एक मिनट के बाद देखिए मैं इसे उलट पलट दे रही हूँ और इसे दूसरी तरह साइड से भी एकदम अच्छा फ्राई होने देंगे हम। तो इसे फ्राई होने में दो से तीन या मिनट लग सकते हैं और थोड़ा सा आंच अगर ज़्यादा कीजिएगा ना तो ये हो सकता है कि ऊपर ऊपर से करारी ना हो, सिर्फ कलर आ जाए। इसलिए हमेशा गैस का फ्लेम ना लो टू मीडियम ही रखिएगा। और ये देख सकते हैं तीन से चार मिनट में बहुत अच्छे से ये फ्राई सेक जाती है। तो अब इसे हम निकाल के साइड रख लेंगे। इसी तरह करके हम सारे गुजिया को फ्राई कर लेंगे। और ये मावा की गुजिया मतलब 10 से 15 दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होती है, आराम से चल जाती है एयर टाइट कंटेनर में अगर आप इसे बंद करके रखेंगे तो। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने दूसरी बैच भी डाल दी है और इसी तरह करके मैं इसे भी फ्राई करके निकाल लूँगी। तो अगर आपको भी गुजिया बनाने में परेशानी होती है या आपकी भी गुजिया तेल में ही फट जाती है ना, तो मेज़रमेंट आप सही चीज़ों से रखिएगा। आपकी मेज़रमेंट अगर गलत नहीं होगी तो तेल में गुजिया कभी नहीं फटेगी और सारी गुजिया एकदम सही तरीके से बनकर तैयार हो जाएंगी। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने सारी गुजिया बना ली है। अब इसे मैं थाली में निकाल कर आप लोग को दिखाती हूँ। तो हमारे यहाँ इसे तीज में पूजा के बाद ही प्रसाद के रूप में खाया जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं मैं सारे थाली में लगा कर दिखा रही हूँ और ये कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। तो इस तरह से आप भी तीज मनाइए और आप तीज में क्या-क्या बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूँगी आपसे। बाय।